आज हम गणेश चतुर्थी स्पेशल महाप्रसाद की थाली बनाएँगे। इसे हम बिना प्याज और लहसुन के बनाने वाले हैं और गणपति बापा को आप इसका भोग चढ़ाइए। इस महाप्रसाद की थाली में हम तीन तरह के मोदक बनाएँगे, पाँच तरह की सब्जियाँ बनाएँगे, दो तरह के राइस, दो तरह की पूरियाँ और एक स्नैक्स बनाएँगे। साथ में ही हम एक स्वीट भी बना देंगे। हाय एवरीवन, मैं हूँ Deepali. Welcome to my channel the pure veg kitchen. तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम गणपति बापा के प्रिय मोदक बनाएँगे। इसके लिए मैंने एक कप डेसिकेटेड कोकोनट लिया है और आधा कप मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर लिया है। एक चौथाई कप इसमें पीसी हुई चीनी मिला देंगे। चीनी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। एक चौथाई चम्मच हम इसमें इलायची का पाउडर डाल देंगे। अब इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। हम कोकोनट और मिल्क पाउडर से ये मोदक बनाने वाले हैं। ये मोदक एकदम इंस्टेंट बन के तैयार हो जाते हैं। इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके दूध ऐड करेंगे और इसे मिक्स करते जाएँगे। इसका हमें एक डो की तरह बनाना है। जब तक कि ये अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता, इसमें ज़रा ज़रा दूध डालते रहिए। हाथों से हम इसे अच्छे से मिक्स करते रहेंगे। अब जब एक अच्छा सा डो बन जाएगा तो हम इसके मोदक बनाएँगे। ये थोड़ा सा बैटर मैं निकाल के रखती हूँ, इसको हम बाद में यूज़ करेंगे। अब हम इसमें थोड़े से कटे हुए पिस्ता डाल के इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। हम कोकोनट के मोदक बना रहे हैं। अब हम इसको शेप दे देंगे। यहाँ पर मैंने ये मोल्ड लिया है। अगर आपके पास ऐसे बड़ा वाला नहीं है तो आप ऐसे छोटे साइज़ का भी सिंगल वाला मोल्ड ले सकते हो या फिर आप डायरेक्टली हाथों से बना सकते हो। अब हम इस मोल्ड को देसी घी लगा देंगे। इससे क्या होगा ना कि मोदक चिपकेंगे नहीं और मोदक आसानी से निकल जाएँगे। सबसे पहले हम मोल्ड को बंद कर देंगे। फिर हमने जो कोकोनट और मिल्क पाउडर का मिश्रण बनाया था उसको हम इस सांचे में भर देंगे। इसकी ऐसे गोली बनाते जाए और इसे सांचे में भरते जाए। बहुत अंदर तक हमें इसे दबा दबा के ये फिलिंग को भरना है। इसी तरीके से हम सारे सांचों को फिल कर देंगे। अगर आप अच्छे से दबाते नहीं हो तो फिर मोदक का शेप अच्छा नहीं आता, इसलिए आपको इसे अच्छे से प्रेस करके ये मिश्रण इसमें भरते रहना है। वैसे आप चाहो तो इसे हाथों से भी बना सकते हो, हाथों से भी इसका शेप बहुत अच्छे से आता है। और ये कोकोनट और मिल्क पाउडर के मोदक एकदम इंस्टेंट तरीके से बनके तैयार हो जाते हैं। अब हम इसे ओपन कर देंगे। आप देख सकते हो एट ए टाइम हमने चार मोदक बना दिए हैं। अब हम इसे आसानी से निकाल देंगे। आप देख सकते हो मोदक कितना प्यारा लग रहा है। इसमें हमने सिर्फ इलायची पाउडर और पिस्ता ही डाला है। मोदक को डीमोल्ड कर देंगे और इसी तरीके से हम सारे मोदक बना देंगे। अब हम सब्जी बनाएंगे। इसके लिए मैंने गैस के ऊपर एक कढ़ाई रख दी है। इसमें एक बड़ा चम्मच भर के तेल डाल दे। हम मोट की मसाला सब्जी बना रहे हैं। इसे महाराष्ट्र में मटकी जी रस्सा भाजी भी कहा जाता है। अब हम तेल में दो तीन लौंग और दो से तीन काली मिर्च डाल देंगे। एक चम्मच जीरा डाल दे और आठ से दस हम मीठे नीम की पत्तियां डाल देंगे। अब इसे हम चार से पाँच सेकंड के लिए भून लेंगे। जब जीरा चटकने लग जाए तब हम इसमें दो टमाटर पीसे हुए डाल देंगे। टमाटर को मैंने कच्चा ही पीसा था। ये सब्ज़ी को हम बिना प्याज और लहसुन के बना रहे हैं, क्योंकि हम नैवेद्यम थाली बना रहे हैं तो हम इसमें सिर्फ टमाटर का इस्तेमाल करेंगे। अब हम टमाटर को अच्छे से भून लेंगे तीन से चार मिनट तक। फिर हम इसमें एक चम्मच भर के मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। दो चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड कर देंगे। अब अच्छे कलर के लिए हम इसमें एक चम्मच भर के कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे। इससे कलर भी अच्छा आएगा और स्वाद भी अच्छा आएगा। अब एक चौथाई चम्मच हम इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच भर के हम इसमें किचन किंग मसाला ऐड कर देंगे। वैसे आप कोई भी मसाला इसमें इस्तेमाल कर सकते हो, जो भी मसाला आप घर में बनाते हो वही मसाला इसमें डाल दीजिए, सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा आएगा। अब मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि मसाले का ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता। तीन से चार मिनट तक हमें इसे स्लो फ्लेम पे अच्छे से भूनना है। आप देख सकते हो ऑयल अच्छे से रिलीज़ हो चुका है। अब हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। ज़रा ज़रा पानी हमें इसमें ऐड करते जाना है और मसाले को अच्छे से पकाना है। अब हम इसमें एक चम्मच नमक मिला देंगे। नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब एक बार इसे मिक्स कर देंगे। मसाले को हमें दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनना है। शुरुआत से लेकर अब तक हमने सात से आठ मिनट तक इसे अच्छे से भूना है। अब ये मोट को मैंने अंकुरित करके रखा था, इसे अच्छे से धो के हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब मसाले में हम इस मोट को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इसे मटकी भी कहा जाता है। मसाले के साथ ही हम इसे दो मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। इससे सब्ज़ी का टेस्ट अच्छा आता है और सारे मसाले इस मोट के अंदर चले जाते हैं और सब्ज़ी का फ्लेवर एनहांस होता है। अब हम इसमें ज़रा सा पानी ऐड कर देंगे। जितनी भी आप ग्रेवी चाहते हो इसके हिसाब से आप इसमें पानी ऐड कर सकते हो, कम या ज़्यादा।
मैंने और थोड़ा सा पानी इसमें मिला दिया है। अब सही कंसिस्टेंसी हमें मिल गई है। इसके ऊपर हम ढक्कन रख के इसे थोड़ी देर तक पकाएंगे। सात से आठ मिनट तक स्लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना है। चलिए अब हम इसे दूसरे बर्नर पे ट्रांसफ़र कर देते हैं और इस वाले बर्नर पे हम हमारी दूसरी सब्ज़ी बनाएंगे। अब दूसरी सब्ज़ी हम मेथी की सब्ज़ी बनाने वाले हैं। ये भी हम बिना प्याज और लहसुन के बनाएंगे। इसके लिए हमने एक बड़ा चम्मच भर के तेल गरम कर दिया है। इसमें एक छोटा चम्मच हम जीरा डाल देंगे और चार से पाँच कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। मेथी को मैंने अच्छे से धो के कट करके रखा था। सारी मेथी हम इसमें डाल देंगे। मेथी का एक पूरा बंच मैंने इस्तेमाल किया है। अभी हमें इसमें पानी नहीं मिलाना है। चम्मच की सहायता से हम इसे लगातार दो मिनट तक चलाते रहेंगे ताकि मेथी सारी तरफ से अच्छे से भून जाए। और आप देखोगे कि इसमें हमने अभी तक नमक भी नहीं मिलाया है। मेथी की सब्ज़ी में हमेशा नमक बाद में यूज़ किया जाता है क्योंकि वो कम हो जाती है तो नमक का अंदाज़ा नहीं लगता। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी की पाउडर मिला देंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें नमक मिला देंगे। नमक बिल्कुल हिसाब से डालें, नहीं तो ये सब्ज़ी ज़्यादा सॉल्टी हो जाती है। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें दो से तीन चम्मच भर के पानी डाल देंगे। बहुत थोड़ा सा पानी हमें इस्तेमाल करना है क्योंकि मेथी की सब्ज़ी में ऑलरेडी पानी रिलीज़ करती है। अब हम इसे ढक्कन रख के दो से तीन मिनट तक अच्छे से पकाएंगे। गैस की फ्लेम स्लो कर देंगे और स्लो फ्लेम पे हम मेथी की सब्ज़ी को पकने देंगे। तब तक हम मोट की सब्ज़ी चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो इसके ऊपर अच्छा खासा तेल आ गया है और ऑलमोस्ट मोट की सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है, जिसे हमने बिना प्याज और लहसुन के बनाया था। ये जो मोट में थोड़ी सी कचराहट बचती है तो हमें मोट को इस तरीके से ही पकाना है, क्योंकि अगर मोट ज़्यादा गल जाते हैं ना तो खाने में इतने अच्छे नहीं लगते। अब हम इसमें कटी हुई फ्रेश धनिया के पत्ते मिला देंगे। इसको मैंने पहले से कट करके रखा था, इससे सब्जी की फ्रेशनेस बढ़ जाएगी। और एक बार हम इसे मिक्स कर देंगे। ऑलमोस्ट हमारी सब्जी बनके तैयार हो गई है और आप देख सकते हो सब्जी की कंसिस्टेंसी भी एकदम परफेक्ट है। बस अब हमें इस मटकीची रस्सा भाजी को सिर्फ एक से दो मिनट तक पकाना है और अब हम इस सब्जी के ऊपर ढक्कन रख के इसे साइड में रख देंगे। सब्जी हमारी बनके तैयार हो गई है। चलिए अब हम मेथी की सब्जी को भी चेक कर लेते हैं। मेथी में वो प्रॉपर्टीज़ होती है कि मेथी अपना पानी रिलीज़ करता है।
और आप देख सकते हो इसमें हल्का सा पानी अभी बच गया है तो कोई बात नहीं। अब हम इस सब्ज़ी को साइड में रख के पानी को एकदम बीचों बीच लाएँगे और अब हम इसमें भुने हुए मूंगफली का पाउडर ऐड कर देंगे। एक बड़ा चम्मच भर के मैंने इसमें पाउडर ऐड कर दिया है। अब थोड़ा सा पाउडर हम बाद में ऐड करेंगे। इस पानी के साथ हम इसको मिला देंगे और अच्छे से एक बार हम इसे मिक्स करना है।
और थोड़ा सा पाउडर हम इसमें मिला देंगे। वैसे आप मूंगफली का पाउडर अपने हिसाब से कम या ज़्यादा।
कर सकते हो। अब सब्ज़ी की फ्रेशनेस बढ़ाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया मिला देंगे। वैसे धनिया इस सब्ज़ी में बिल्कुल ऑप्शनल है। अब हम इसे एक बार मिक्स कर देंगे और एक छोटा चम्मच भर के हम इसमें ऑयल डाल देंगे। इससे जो सब्ज़ी का रूखापन आता है वो चला जाएगा और सब्ज़ी अच्छे से बन के तैयार हो जाएगी। अब हमें इसे दो से तीन मिनट तक भूनना है, सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी। जब तक कि मूंगफली का कच्चापन दूर नहीं हो जाता, तब तक हम इसे भून लेंगे। हमारी मेथी की सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है। अब इसके ऊपर हम ढक्कन रख देंगे और इसे साइड में कर देंगे। अब हम तीसरी सब्ज़ी बनाएँगे, बेसन वाली भिंडी। इसके लिए हमने कढ़ाई चढ़ा दी है गैस के ऊपर। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच भर के तेल डाल देंगे और तेल को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें राई डाल दें और एक छोटा चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे। जब जीरा और राई चटकने लग जाएगा, तब हम इसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल देंगे। इससे सब्ज़ी का फ्लेवर अच्छा आता है। अब हम इसमें सात से आठ करी पत्ता डाल देंगे। एक चम्मच हम इसमें ग्रेट किया हुआ अदरक डाल देंगे। अब इसे हम दो से तीन सेकंड तक भून लेंगे। जब तक कि जीरा, राई और मीठे नीम के पत्ते अच्छे से भून नहीं जाते और अदरक का कच्चापन दूर नहीं हो जाता। मैंने 300 ग्राम भिंडी को अच्छे से धो के पोंछ के कट कर दिया था। अब हम भिंडी को इसमें मिला देंगे और इसे दो से तीन सेकंड तक चलाएँगे। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल देंगे। बाकी मसाले हम बाद में यूज़ करेंगे। अब इसे एक बार मिक्स कर देंगे और इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे और गैस की फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दें। तब तक हम आटा लगा देते हैं। हम पूरी का आटा लगाएँगे। इसके लिए मैंने दो कप भर के गेहूँ का आटा लिया है। आप आटे की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। अब एक चौथाई कप हम इसमें सूजी मिला देंगे। बिल्कुल ऑप्शनल है। अब एक चौथाई चम्मच हम इसमें नमक मिला देंगे और एक चम्मच हम इसमें तेल मिला देंगे। इससे पूरियाँ अच्छी बनेगी। अब थोड़ा थोड़ा पानी हम इसमें डालते जाएँगे और इसका एक कड़ा आटा लगा देंगे।
ज़रा ज़रा सा पानी डालते जाइए और हाथों से इसे मसलते जाइए। जिस तरह से हम पूड़ी के लिए आटा लगा देते हैं, उससे हमें थोड़ा सा सॉफ्ट ही आटा लगाना है, क्योंकि हमने इसमें सूजी मिलाई है। अब थोड़ा सा तेल डाल के हम इसे अच्छे से मसलेंगे और बिल्कुल सॉफ्ट कर देंगे, क्योंकि सूजी बाद में फूल जाती है तो हमें ये आटा थोड़ा सा सॉफ्ट ही लगाना होता है। और आप चाहो तो सूजी का इस्तेमाल कर सकते हो या फिर आप सूजी के बिना भी इस पूरी को बना सकते हो। पूड़ी बनाने के लिए हमने आटा लगा दिया है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल के रखेंगे और इसे साइड में कर देंगे। सेम बर्तन में हम मसाला पूरी का आटा लगाएंगे। इसके लिए हमने एक कप भर के गेहूं का आटा लिया है और इसमें हम एक चौथाई कप के करीब सूजी डाल देंगे। हमें बारीक सूजी का इस्तेमाल करना है। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी हो तो आप इसे मिक्सी में चला दीजिए। सूजी से ये पूड़ियाँ काफ़ी क्रिस्पी बनती है। अब इसमें हम एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच हम इसमें मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। थोड़ा सा नमक मैंने इसमें और मिला दिया है क्योंकि मुझे ये थोड़ा कम लग रहा था। अब एक छोटा चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे और आधा चम्मच हम इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड कर देंगे। आधा चम्मच हमें इसमें हल्दी पाउडर मिला देना है और एक चम्मच भर के हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। अब हम इसमें एक मुट्ठी कटी हुई फ्रेश धनिया के पत्ते मिला देंगे। वैसे आप इसमें पालक के पत्ते भी ऐड कर सकते हो, वो भी इसमें बहुत मस्त लगते हैं। अब एक बड़ा चम्मच के करीब हम इसमें कसूरी मेथी मिला देंगे। इसको ऐसे हाथों पे रगड़ के डालना है, इससे फ्लेवर अच्छा आएगा। अब हम एक छोटा चम्मच इसमें कद्दूकस किया हुआ अदरक मिला देंगे और थोड़ा सा हम इसमें देसी घी डाल देंगे। रूम टेम्परेचर वाला देसी घी ही इस्तेमाल करें, इससे पूड़ियाँ खस्ता बन के तैयार हो जाती है। वैसे आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो। अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हमें इसका डो लगाना है तो हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी मिलाते जाएंगे और हाथों से इसे मसलते जाएंगे। हमें इसका थोड़ा कड़ा डो ही लगाना है। अब एक छोटा चम्मच भर के हम इसमें तेल डाल देंगे या फिर आप देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो और आटे को हम अच्छे से मसलेंगे, इससे आटा चिकना बन के तैयार हो जाएगा। दो से तीन मिनट तक अच्छे से मसलने के बाद मसाला पूरी का आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। अब हम इसके ऊपर ज़रा सा ऑयल लगा देंगे, इससे आटा ड्राई नहीं होगा क्योंकि पूड़ी हमें सबसे लास्ट में बनानी है।
अब जो रेगुलर पूड़ी का आटा हमने पहले से लगा के रखा था, वो भी हम इसमें रख देंगे। इसके ऊपर हमने पहले से ऑयल लगा के रखा है। अब हम इसे ढककर रख देंगे साइड में। चलिए अब हम भिंडी की सब्ज़ी चेक कर लेते हैं, जिसको हमने स्लो फ्लेम पे पकने के लिए छोड़ दिया था। एक बार हमने इसे मिक्स कर दिया है। अभी तक हमने इसमें सिर्फ हल्दी पाउडर डाली थी। अब हम इसमें सारे मसाले मिला देंगे। स्वादानुसार हमें इसमें नमक मिला देना है। करीबन एक चम्मच के करीब हम इसमें नमक मिला देंगे। दो छोटे चम्मच हम इसमें मिर्ची पाउडर डाल देंगे और एक छोटा चम्मच हम इसमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे, इससे कलर अच्छा आएगा। एक चौथाई चम्मच हम इसमें भुने हुए जीरे का पाउडर डाल देंगे, इससे सब्ज़ी का स्वाद अच्छा आता है। अब हम इसे मिक्स कर देंगे जब तक कि मसाले अच्छे से भून नहीं जाते। दो से तीन मिनट तक हम इसे पकाएंगे। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच भर के बेसन डाल देंगे, क्योंकि हमें बेसन वाली भिंडी बनानी है। बेसन की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो, लेकिन 300 ग्राम भिंडी के हिसाब से एक बड़ा चम्मच बेसन पर्याप्त होता है। अब हम इसे ढक्कन रख के पकाएंगे। तीन से चार मिनट तक स्लो फ्लेम पे पकाना है। चलिए अब हम इसे चेक कर देते हैं। भिंडी अच्छे से पक के तैयार हो गई है। अब हम फ्रेशनेस के लिए इसमें कटी हुई हरी धनिया के पत्ते मिला देंगे। एक बार इसे मिक्स कर देंगे। हमारी बेसन वाली भिंडी की सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। चलिए अब हम चौथी सब्ज़ी बना देते हैं, तिल वाले आलू बैंगन। इसके लिए मैंने कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच भर के तेल डाला है और तेल को हम ज़रा सा गर्म होने देंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे। दो से तीन सेकंड तक हम इसे फ्राई करेंगे। जब जीरा चटकने लग जाए तब हम इसमें एक छोटा चम्मच भर के कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे। अब हम इसे और दो से तीन सेकंड तक अच्छे से भूनेंगे। दो से तीन सेकंड इसे भूनने के बाद हम इसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर को कट करके डाल देंगे और टमाटर को भी हम दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। अब हम इसमें मसाले मिला देंगे। एक चौथाई चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच हम इसमें मिर्ची पाउडर डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच के करीब काली मिर्च पाउडर डाल दे और एक चम्मच के करीब हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। स्वादानुसार हम इसमें नमक मिला देंगे। दो छोटे चम्मच के करीब हमने इसमें नमक मिला दिया है। एक छोटा चम्मच हम इसमें कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें हींग डाल देंगे। इससे सब्ज़ी का फ्लेवर अच्छा आता है। अब हम इसे मिक्स कर देंगे और ज़रा सा हम इसमें पानी मिला देंगे। अब हम इसे पकने देंगे।
थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया के पत्ते मिला देंगे। एक बार इसे चला देंगे। एक मिनट तक हमें इसे पकाना है। अब मैंने यहाँ पे चार से पाँच मीडियम साइज़ के बैंगन और दो बड़े साइज़ के आलू को ऐसे लंबे स्लाइस में कट कर दिया है। कट करने से पहले मैंने इसे अच्छे से वॉश कर दिया था। अब हम इसमें मिला देंगे। मुझे नमक थोड़ा सा कम लग रहा था तो मैंने इसमें और थोड़ा नमक मिला दिया है, क्योंकि आलू और बैंगन हमने थोड़े ज़्यादा क्वांटिटी में लिए थे। अब हम इसमें फ्रेश धनिया के पत्ते मिला के इसे मसाले में अच्छे से कोट कर देंगे। इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला देंगे। जितना पानी आपको सब्ज़ी पकाने के लिए लगेगा, उतना पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। दो बड़े चम्मच भर के हम इसमें तिल मिलाएँगे। कच्चे तिल का हमने इस्तेमाल किया है। एक बड़ा चम्मच हम इसमें कसूरी मेथी को क्रश करके डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे। एक बार इसे मिक्स कर दे और इसके ऊपर ढक्कन रख के हम इसे साइड वाले बर्नर पे ट्रांसफ़र कर देते हैं। स्लो फ्लेम पे हम इस सब्ज़ी को पकने देंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट सब्ज़ी बना लेते हैं। चौली की सब्ज़ी बनाएँगे मूंगफली के साथ। कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच भर के तेल गरम कर ले। इसमें एक चौथाई चम्मच हम जीरा डाल देंगे। आठ से दस हम इसमें करी पत्ता डाल देंगे और आधा चम्मच हम इसमें कसा हुआ अदरक डाल देंगे। अब दो से तीन सेकंड तक हमें इसे भूनना है। अब हमने दो बड़े साइज़ के टमाटर का पेस्ट बना के इसमें ऐड कर देना है। अब हम इस पेस्ट को अच्छे से भूनेंगे। दो से तीन मिनट तक हमें इसे भूनना है। अब एक चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे। एक चौथाई चम्मच हम इसमें हींग मिला देंगे और एक चौथाई चम्मच हम इसमें काली मिर्च डाल देंगे। अच्छे टेस्ट के लिए और कलर के लिए हम इसमें एक बड़ा चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच हम इसमें देगी मिर्च डाल देंगे। आधा चम्मच हमें इसमें किचन किंग मसाला डालना है और एक बड़ा चम्मच हमें इसमें धनिया पाउडर ऐड करना है। इससे सब्ज़ी की कंसिस्टेंसी अच्छी आएगी। अब हम इस मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हमें इसमें एक बड़ा चम्मच भर के देसी घी मिलाना है। वैसे ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन इससे सब्ज़ी का टेस्ट बहुत मस्त आता है। आप एक बार इस ट्रिक को ज़रूर ट्राई करें। वैसे आप देसी घी के बजाय बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। ज़रा सा हम इसमें पानी मिला के इसे एक बार पकाएँगे दो से तीन मिनट तक। आप देख सकते हो जो देसी घी हमने डाला था वो रिलीज़ हो चुका है। अब हम एक बार इसे मिक्स कर देंगे। अब ये जो चौली की फली आती है, इसके दाने हमने निकाल के रखे हैं। ये दाने हम इसमें डाल देंगे। इसको हमने पहले से वॉश करके रखा था। तकरीबन दो कप के करीब हमने ये चौली के फले के दाने लिए हैं। अब हम ये सारे दाने इसमें डाल देंगे और मसाला एक बार इसे मिक्स करने के बाद आधा चम्मच हम इसमें नमक मिलाएँगे। नमक की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। एक ग्लास के करीब हम इसमें पानी मिला देंगे। आप देख सकते हो कंसिस्टेंसी।
अब हम इसमें तीन चम्मच मूंगफली का पाउडर मिला देंगे। ये मूंगफली को मैंने कच्चा ही इस्तेमाल किया है, इसे भूनने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब हम इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे और सब्जी को एक बार मिक्स कर देंगे। अब इसके ऊपर हमें ढक्कन रखना है और इसे स्लो फ्लेम पे पकाना है सात से आठ मिनट तक। चलिए अब आलू बैंगन की सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। ये सब्ज़ी को ज़्यादा ओवर कुक नहीं करना है, सात से आठ मिनट का टाइम लगता है इसे पकने में। आप देख सकते हो आलू और बैंगन अच्छे से पक गए हैं। इसमें कटी हुई हरी धनिया के पत्ते डाल देंगे और उसके ऊपर ढक्कन रख देंगे। तिल वाले आलू बैंगन की सब्ज़ी तैयार है। चलिए अब चौली की सब्ज़ी हम चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो इसके ऊपर अच्छा खासा तेल भी आ गया है और हमारी चौली भी अच्छे से पक के तैयार हो गई है। इसमें भी हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल के इसे मिक्स कर देंगे। मूंगफली वाले चौली की सब्ज़ी बनके तैयार है। जैसे कि मैंने कहा था, शुरुआत से लेकर अब तक हमने पांच तरह की सब्जियां बनाई है। अब हम दो तरह के राइस बनाएंगे। सबसे पहले हम बनाएंगे मसाला राइस, जिसे महाराष्ट्र में मसाला भात कहा जाता है। इसके लिए हमने एक पतीले में तेल गरम कर दिया है। इसमें दो तीन लौंग और दो तीन हमने काली मिर्च डाल दी है। एक बड़ी इलायची और एक हरी इलायची हम डाल देंगे। एक हम सिनेमन स्टिक का टुकड़ा डाल देंगे और दो हम इसमें तेज पत्ता डाल देंगे। अब इसे हम दो से तीन सेकंड तक भुनेंगे। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे और एक छोटा चम्मच हम इसमें राई डाल देंगे। अब इसे हम तीन से चार सेकंड तक भुनेंगे। अब हम इसमें आठ से दस मीठे नीम के पत्ते डाल देंगे। इसका फ्लेवर इस राइस में काफ़ी मस्त लगता है। महाराष्ट्र में अक्सर ये शादियों में मसाला भात बनाया जाता है। यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियां कट करके रखी है। एक टमाटर, थोड़ी सी शिमला मिर्च, थोड़ी सी गाजर और थोड़ी सी फ्रेंच बीन्स कट किए हैं। अब सारी सब्जियां हम इसमें डाल देंगे। सब्जियों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो, या फिर जो भी सब्जियां आप खाते हो वो आप इसमें डाल सकते हो। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तीन से चार मिनट तक हमें इसे भूनना है ताकि सब्जियों का कच्चापन चला जाए। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। एक चम्मच हमें इसमें मिर्ची पाउडर डाल देना है और एक चम्मच के करीब हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। दो छोटे चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर ऐड कर देंगे। अब हम इसे मिक्स कर देंगे ताकि मसालों का फ्लेवर सब्जियों में उतर जाए। एक से दो मिनट तक इसे भूनने के बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे और साथ में ही एक चौथाई चम्मच के करीब हम इसमें गरम मसाला डाल देंगे। अब हम इसमें चावल मिला देंगे। मैंने एक कप चावल को अच्छे से पानी से धो के इसे 20 मिनट तक पानी में भिगोने के लिए छोड़ दिया था। अब ये चावल हम इसमें मिला देंगे। इससे चावल खिले खिले बनते हैं।
सब्जियों के साथ हमें चावल को भूनना है दो से तीन मिनट तक, लेकिन इसे हल्के हाथों से चलाते रहे वरना चावल टूट भी सकते हैं। अब हम इसमें पानी मिला देंगे। डेढ़ कप हम इसमें पानी मिला देंगे। जितने आपने चावल लिए हैं उसके डेढ़ गुना आपको पानी का इस्तेमाल करना है। डिपेंड करता है कि आपने कौन सा चावल यूज़ किया है, इसके हिसाब से हमें पानी ऐड कर देना है। अब इसे मिक्स करके हम इसमें कटी हुई धनिया के पत्ते डाल देंगे और एक बार इसे मिक्स कर देंगे। अब हमें इस चावल को पकाना है। इसके लिए हम इसके ऊपर ढक्कन रख के इसे स्लो फ्लेम पे पकाएंगे। चलिए तब तक हम प्लेन राइस बना देते हैं। पतीले में हमने डेढ़ कप पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है। इसको हम थोड़ा सा गर्म होने देंगे। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा, एक कप भर के हम इसमें चावल मिला देंगे। चावल को मैंने पहले अच्छे से वॉश करके 20 मिनट तक पानी में भिगो के रखा था। अब एक छोटा चम्मच हम इसमें नमक मिला देंगे। नमक आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो। एक बड़ा चम्मच हम इसमें देसी घी मिला देंगे। वैसे आप देसी घी के बजाय इसमें तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन देसी घी से ये राइस बहुत अच्छा लगता है। तो कोशिश करें कि आप भी देसी घी का ही इस्तेमाल करें। अब इसके ऊपर ढक्कन रख के हम इसे पकाएंगे और गैस की फ्लेम को स्लो कर दें। चलिए अब मसाला राइस चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो चावल एकदम खिले खिले बन के तैयार हो गए हैं और चावल अच्छे से पक भी गए हैं। इस मसाला राइस को हमने बिना प्रेशर कुकर के बनाया है। वैसे आप इसे प्रेशर कुकर में भी बना सकते हो। ये मसाला भात खाने में बहुत टेस्टी लगता है। चलिए अब हम प्लेन राइस भी चेक कर लेते हैं। प्लेन राइस भी हमारा बनके रेडी हो चुका है। चावल अच्छे से पक गए हैं और इसे पकने में सात से आठ मिनट का समय लगता है। चलिए अब हम इसे साइड में रख देंगे। दो तरह के राइस बनके तैयार हो गए हैं। अब हम कुछ मीठा बनाते हैं। इसके लिए हमने कढ़ाई में एक बड़ा चम्मच भर के देसी घी डाल दिया है। हम बनाने वाले हैं सेवई की खीर। ये सेवई का पैकेट आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। इसे रोस्टेड वर्मिसेली भी कहा जाता है। अब हम ये पूरा पैकेट इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ आधा पैकेट हम इसमें डाल देंगे। गैस की फ्लेम को एकदम स्लो कर दे, क्योंकि ये सेवई बहुत जल्दी जल जाती है। अब स्लो फ्लेम पे हम इसे दो से तीन मिनट तक अच्छे से सेकेंगे। जब तक कि इसका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक हमें इसे सेकना है। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड कर देंगे, थोड़े से किशमिश और साथ में हम इसमें थोड़े से कटे हुए बादाम डाल देंगे, थोड़ी सी चिरौंजी भी डाल देंगे और कटे हुए पिस्ता डाल दें। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हो या फिर जो भी ड्राई फ्रूट्स आप पसंद करते हो वो आप इसमें डाल सकते हो। अब हम इसे एक से दो मिनट तक भून लेंगे।
अब हम इसमें एक लीटर के करीब दूध डाल देंगे। फ्रिज में से डायरेक्टली निकाल के दूध को हम इसमें डाल देंगे। मलाई के साथ हमें इसमें डालना है क्योंकि मलाई का फ्लेवर इस खीर में अच्छा लगता है। ज़रूरी नहीं है कि आप दूध को उबाल के ही इस्तेमाल करो। ठंडे दूध से भी ये खीर काफ़ी मस्त लगती है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और बचा हुआ दूध भी हम इसमें डाल देंगे। अगर आप इस खीर में मलाई नहीं डालना चाहते या फिर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें एक बड़ा चम्मच भर के मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे। इसका फ्लेवर खीर में अच्छा लगता है। अब हम इसमें तीन कच्चे बादाम ऐड कर देंगे। वैसे ये बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप इसे ऐड करते हो तो ये खाने में बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि बादाम दूध में अच्छे से पक जाते हैं। अब हम इसे पकने के लिए छोड़ देंगे। स्लो फ्लेम पे खीर को पकने देंगे। जब तक खीर पकती है, तब तक हम बेसन का घोल बना देंगे, क्योंकि हमें पात्रा बनाना है। इसे महाराष्ट्र में अड़ूची वड़ी भी कहा जाता है। इसके लिए हम डेढ़ कप भर के बेसन ले लेंगे। बेसन को हमने पहले से छान के रखा था। अब इसमें स्वादानुसार नमक मिला दे और एक चम्मच हम इसमें मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे। एक चौथाई चम्मच हम इसमें हल्दी का पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच के करीब हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। एक छोटा चम्मच जीरा डाल दे और थोड़ी सी अजवाइन को हम डाल देंगे ऐसे हाथों पे क्रश करके। अब हम इसे मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे। इसमें एक बड़ा चम्मच भर के हम इमली की खट्टी मीठी चटनी डाल देंगे। वैसे आप इसमें इमली भी डाल सकते हो। इमली को थोड़ा सा पानी में भिगो के रखें और उसका पल्प निकाल के डायरेक्टली आप इसमें ऐड कर सकते हो या फिर मार्केट में जो चटनी अवेलेबल होती है वो भी आप इसमें डाल सकते हो। इससे इस पात्रा का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। अब थोड़ा थोड़ा सा पानी हम इसमें मिलाते जाएँगे और इसका हम घोल बनाते जाएँगे। पकोड़े के लिए जैसा बैटर हम बनाते हैं, उससे थोड़ा गाढ़ा बैटर हमें बनाना है। आप देख सकते हो कंसिस्टेंसी। चलिए अब इसे साइड में रख देते हैं और अब हम सेवई की खीर को चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो ऑलमोस्ट खीर बन के तैयार हो गई है। इसके ऊपर ढक्कन रख के हमें इसे स्लो फ्लेम पे चार से पाँच मिनट तक पकाना है ताकि खीर अच्छे से पक जाए। चलिए अब हम महाराष्ट्र स्पेशल अड़ूची वड़ी बनाएँगे। इसके लिए मैंने चार पाँच अरबी के पत्ते लिए हैं। इसे मैंने अच्छे से वॉश करके रखा है।
अब हम इसके डंठल को कट कर देंगे और इसके जो रेशे होते हैं, इसको भी हमें चाकू की सहायता से कट कर देना है, क्योंकि ये खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते और जो हम रोल बनाते हैं, वो भी सही से नहीं बनता। इस तरीके से आप ये सारे रेशे निकालते जाइए। अब हम इसे बेलन की सहायता से एक बार बेल देंगे। इससे हमें रोल बनाने में आसानी होती है। अब जो बेसन का घोल हमने बना के रखा था, इसको हम चम्मच से इस पत्ते के ऊपर डालते जाएँगे। अब हमें इसे हाथों से इसे अच्छे से फैला देना है। अब सारे पत्ते को हम ये बेसन का घोल लगा देंगे। सबसे पहला वाला जो पत्ता हम यूज़ करेंगे, उसे हमें उल्टा रख देना है और फिर हमें इस पे बेसन का घोल लगा देना है। अब इसके ऊपर हम और एक अरबी का पत्ता रख देंगे और इसके ऊपर भी हम बेसन का घोल लगा देंगे। इस तरीके से हमको अरबी का पत्ता रखते जाना है और उसके ऊपर बेसन का घोल लगाते जाना है। मैंने पाँच अरबी के पत्तों का इस्तेमाल किया है। अब हम इस तरीके से इसका रोल बनाते जाएँगे, जैसा मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा बेसन का घोल भी लगाते जाएँगे ताकि रोल खुले ना। रोल को हम टाइटली पैक कर देंगे। चलिए अब हम सेवई की खीर को चेक कर लेते हैं। एक बार हम इसे चम्मच से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हो कंसिस्टेंसी, यही कंसिस्टेंसी की हमें खीर पकानी है, क्योंकि ये ठंडी होने के बाद और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। सेवई की खीर बनके तैयार है। अब इसे ढककर हम साइड में रख देते हैं। अब हम एक स्टीमर में पानी डाल देंगे और पानी को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। हमें इसमें पात्रा को स्टीम करना है। अब एक प्लेट में हम थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे। इससे रोल चिपकेगा नहीं और आसानी से निकल जाएगा। आप देसी घी के बजाय तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम इसमें अरबी के पत्तों का रोल डाल देंगे। अब हम इसमें थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे। इससे टेस्ट अच्छा आएगा। अब हम इसे स्टीम होने के लिए रख देंगे। 20 मिनट तक हमें इसे स्टीम करना है। जब तक कि ये पात्रा स्टीम होता है, तब तक हम गुलकंद मोदक बना देते हैं। ये मोदक हम इंस्टेंट तरीके से बनाएँगे। इसके लिए एक कप भर के हमें डेसिकेटेड कोकोनट लेना है। कोई भी एक कटोरी हम सेट कर देंगे। आधा कप हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर देंगे। अब हमें इसमें चीनी मिलानी है। मैंने पीसी हुई चीनी का इस्तेमाल किया है। दो बड़े चम्मच हम इसमें चीनी डाल देंगे। अब हम इसमें गुलकंद ऐड करेंगे। ये आपको मार्केट में आसानी से कहीं भी मिल जाएगा।
एक बड़ा चम्मच हम इसमें गुलकंद डाल देंगे। इसे आप बिल्कुल भी स्किप ना करें। आप चाहो तो इसमें टूटी फ्रूटी भी ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें थोड़े से कटे हुए बादाम डाल देंगे और एक बड़ा चम्मच भर के हम इसमें गुलाब की सूखी हुई पंखुड़ियाँ डाल देंगे। वैसे आप चाहो तो इसमें फ्रेश गुलाब की पंखुड़ियाँ भी ऐड कर सकते हो। अब हम इसमें रोज़ सिरप डाल देंगे। ये आपको मार्केट में आसानी से कहीं भी मिल जाएगा और इसकी जगह पे आप रूह अफ़ज़ा का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तीन चम्मच के करीब हम रोज़ सिरप इसमें ऐड कर देंगे। अभी के लिए हम सिर्फ तीन चम्मच रोज़ सिरप का इस्तेमाल करेंगे। अगर ज़रूरत होगी तो हम इसमें और थोड़ा मिला देंगे। आप देख सकते हो ये दिखने में कितना यम्मी लग रहा है और ये गुलकंद मोदक खाने में तो बहुत टेस्टी लगते हैं। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। जब तक कि इसमें अच्छे से बाइंडिंग नहीं आ जाती तब तक हमें इसे मिक्स करना है एक से दो मिनट तक। आप देख सकते हो इसमें अच्छी खासी बाइंडिंग आ गई है। अब हमें मोदक को शेप दे देना है। इसके लिए हम मोल्ड का इस्तेमाल करेंगे। मोल्ड को हम थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे, इससे मोदक चिपकेंगे नहीं और आसानी से डिमोल्ड हो जाएंगे। मोल्ड को पहले क्लोज़ कर दे। अब जो मिश्रण हमने बना के रखा है इसकी एक गोली बना देंगे और उसको हम मोल्ड में डालते जाएंगे। ये गुलकंद मोदक आप एक बार घर पे ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाने में सिर्फ 10 मिनट का समय लगता है और आसानी से आप इसे बना सकते हो। अब हम इसे डीमोल्ड कर देंगे और ये मोदक आसानी से निकल भी जाता है। ब्यूटीफुल पिंक कलर का ये मोदक खाने में बहुत टेस्टी लगता है। इसी तरीके से हम सारे मोदक बना देंगे। आप चाहो तो इसे हाथों से भी शेप दे सकते हो मोदक का। हम इसे मोल्ड में बनाएंगे। ये चार मोल्ड वाला मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। इसमें हम थोड़ा सा देसी घी लगा देंगे। अब इस मोल्ड में हम इस मिश्रण को भरते जाएंगे। सेम तरीके से हमें ये मोदक बनाने हैं। मैं ये बड़े साइज़ वाला ही मोल्ड प्रेफर करती हूँ। इससे फटाफट से मोदक बन के इससे फटाफट से मोदक बन के तैयार हो जाते हैं। आप देख सकते हो एट ए टाइम चार मोदक बन के तैयार हो गए हैं। अब हम इसे डिमोल्ड कर देंगे। इसी तरीके से हम सारे मोदक बना के तैयार कर लेंगे। चलिए अब हम पात्रा को चेक कर लेते हैं। इसमें हम एक टूथपिक डाल के चेक करेंगे। अगर टूथपिक क्लीन निकल रही है इसका मतलब पात्रा अच्छे से पक के तैयार हो चुका है। इसमें आप नाइफ़ डाल के भी इसे चेक कर सकते हो।
10 मिनट के लिए पहले इसे हम ठंडा कर देंगे। अब हम इसके कट लगा देंगे। पहले हम साइड वाला पार्ट निकाल के साइड में कर देंगे। अब हम इसके आधा इंच के डिस्टेंस से कट लगाने वाले हैं। जैसे आप चाहते हो वैसे हिसाब से आप इसे कट कर सकते हो, मोटा या पतला जैसा भी आपको पसंद है। लेकिन ये मोटा ही खाने में ज़्यादा अच्छा लगता है और तेल में अच्छे से फ्राई भी होता है। वैसे आप इसे बिना फ्राई किए भी एंजॉय कर सकते हो। चलिए अब हम इसे साइड में रख देते हैं और चलते हैं पूरी बनाने के प्रोसेस में। पूरी बनाने के लिए हमने दोनों आटे पहले से गूंद के रखे थे, एक सादी पूरी वाला और एक मसाला पूरी वाला। सबसे पहले हम रेगुलर पूरी को बेल देंगे। इसके लिए मैंने एक मीडियम साइज़ के नींबू की साइज़ की बॉल ली है। अब हम इसको हाथों पे ऐसे मसल के इसे थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे और इसकी हम पूरी बेल देंगे। पूरी को हम चारों तरफ से एक समान बेलना है, क्योंकि अगर हम इसे एक समान नहीं बेलते तो ये ऑयल में कम या ज़्यादा फ्राई हो जाती है, कहीं पे कच्चा रह जाती है या फिर कहीं पे जल जाती है। इसके लिए हम इसे चारों तरफ से एक समान बेल के तैयार कर लेंगे। सेम तरीके से हम मसाला पूरी भी बना के तैयार कर लेंगे। मसाला पूरी को भी हमें एक समान ही बेलना है। जैसे भी आपको पसंद हो, छोटी या बड़ी, उसके हिसाब से आप पूरी बेल के तैयार कर सकते हो। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ की पूरी बना के तैयार कर ली है और इसे सूखा आटा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप इसे सूखा आटा लगा के बेलते हो तो जब आप इसे फ्राई करते हो तो तेल ख़राब हो जाता है। इसलिए हम इसे थोड़ा सा ऑयल लगा के ही पूरी को बेलने वाले हैं। सेम तरीके से हम पहले से ही सारी पूरियाँ बना के तैयार कर लेंगे। फिर हम इसे एक साथ ही तेल में फ्राई करने वाले हैं। ये सारी पूरियाँ मैंने बेल के तैयार कर ली है। चलिए अब चलते हैं हम मोदक बनाने के प्रोसेस में। मोदक बनाने के लिए हमें एक आटे की बॉल लेनी है। इसको हम थोड़ा सा चपटा कर देंगे और हम इसे सूखे आटे में लपेट देंगे। अच्छे से हमें इसे सूखे आटे में लपेट देना है। अब जैसे हम नॉर्मल रोटी वगैरह बेलते हैं, वैसे ही हमें इसकी रोटी बेल देनी है और रोटी को हमें चारों तरफ से एक समान रखना है। जितनी हो सके उतनी बड़ी रोटी हमें बेल कर तैयार कर लेनी है, क्योंकि हम ज़्यादा मोदक एक साथ में ही बनाने वाले हैं। वैसे आप चाहो तो इसकी छोटी-छोटी पूरियाँ बेल के तैयार कर सकते हो और मोदक का शेप दे सकते हो, लेकिन हम एक साथ में ही छः से सात मोदक बना के तैयार कर देंगे। इसके लिए हमने ये रोटी बेल के तैयार कर ली है।
कोशिश करें कि आप भी बड़ी रोटी ही बनाएँ। अब ये रोटी बेल के तैयार हो गई है। अब हमें एक गिलास लेना है। गिलास की मदद से हम इसे कट लगा देंगे। गोल शेप की कट हमें इसे लगाना है। वैसे आप कट लगाने के लिए बाउल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब हम ऐसे सारे कट इसे लगा देंगे और जो एक्स्ट्रा का आटा बच गया है इसे हम हटा देंगे। इसको आप बाद में इस्तेमाल कर सकते हो। इस आटे को हम मसल के वापस से इसकी रोटी बना दीजिए और इसे गोल शेप बना के तैयार कर दीजिए। अब शुरुआत में हमने जो वाइट मोदक बनाए थे डेसिकेटेड कोकोनट और मिल्क पाउडर से, उसकी स्टफिंग हमने पहले से बचा के रखी थी। वही स्टफिंग का हम इस्तेमाल करने वाले हैं। जितने हमने गोल शेप बनाए हैं, उतने ही हम इस स्टफिंग के लड्डू बना के तैयार कर देंगे। अब ऐसे हम सारे लड्डू बना के तैयार करने वाले हैं। अब क्या करना है हमें, ये जो छोटी पूरी हमने बेल के तैयार कर ली थी, इसको उठाना है। उसमें हम एक कोकोनट का लड्डू डाल के इसे पैक कर देंगे। जैसे हम मोदक का शेप देते हैं, वैसे हमें इसको शेप देना है। चारों तरफ़ से ये आटे को उठाते जाएँगे और एक हाथ पे इस मोदक को रखिए और दूसरे हाथों से हम इसे शेप दे देंगे। परफेक्ट। सेम तरीके से हम सारे मोदक बना के तैयार कर लेंगे और आप वैसे ही स्टफिंग में अलग अलग वेरिएशन भी दे सकते हो। आप इस स्टफिंग में कुछ ड्राई फ्रूट्स ऐड कर दीजिए या फिर आप इसमें थोड़ा सा चॉकलेट डाल दीजिए और आप चॉकलेट मोदक भी बना के तैयार कर सकते हो। जैसे मैंने गेहूँ के आटे का इस्तेमाल किया है, उसकी जगह पे आप मैदे का इस्तेमाल करके भी मोदक बना सकते हो, पर गेहूँ के आटे से बने हुए मोदक ज़्यादा हेल्दी तरीके से बनते हैं, इसलिए मैंने वही इस्तेमाल किए हैं। चलिए अब हम इसे साइड में रख देंगे। अब हमें कढ़ाई में तेल को गरम कर देना है। तेल को हमें हल्का गरम ही करना है। अब हम इसमें एक एक करके सारे मोदक को डाल देंगे। बहुत ज़्यादा देर के बाद हमें मोदक को नहीं डालना है ऑयल में, वरना मोदक फट जाते हैं ऑयल में। स्लो फ्लेम पे हमें इसे तब तक फ्राई करना है जब तक कि आटे की ऊपरी लेयर सेट नहीं हो जाती। अब हम इसे चम्मच से एक बार हिला देंगे और कंटिन्यूसली हम इसे चलाते रहेंगे क्योंकि चारों तरफ़ से ये मोदक अच्छे से फ्राई हो जाएँगे। चारों तरफ़ से हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करते रहना है। मोदक को फ्राई करने के लिए हमें तीन से चार मिनट का टाइम लग जाता है। अब हम इसे निकाल देंगे। आप देख सकते हो मोदक के ऊपर हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है। इसका मतलब कि मोदक अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब हम सारे मोदक को निकाल देंगे और हम इसे टिश्यू पेपर पे रख देंगे। इससे इसका सारा ऑयल निकल जाएगा।
सारे मोदक हम एक प्लेट में निकाल देंगे और सेम तरीके से हम मोदक का सेकंड बैच भी फ्राई कर देंगे। सबसे पहले हमें ऑयल में मोदक ही फ्राई करने होते हैं, फिर हम बाकी जो चीज़ें हैं उसको भी फ्राई करेंगे। मैंने सारे मोदक अब निकाल दिए हैं। चलिए अब हम पापड़ को फ्राई कर देते हैं। जो भी पापड़ आप खाते हो या फिर पसंद करते हो वो पापड़ आप फ्राई कर सकते हो। मैंने यहाँ पे नागली के पापड़ लिए हैं। ये छोटे साइज़ वाले पापड़ है। ऑयल में डालते ही ये डबल हो जाते हैं। हमने इसे सारे पापड़ को फ्राई कर दिया है। जितनी भी आपको क्वांटिटी चाहिए, कम या ज़्यादा, उसके हिसाब से आप पापड़ को फ्राई कर सकते हो। सारे पापड़ हम निकाल देंगे। चलिए अब पापड़ भी फ्राई हो गए हैं। अब हम पूरी को फ्राई कर देंगे। इसके लिए हमें तेल को पहले तेज़ आंच पे गरम करना है और गरम तेल में ही हमें पूरी को फ्राई करना होता है। पूरी को हम तेल में डाल देंगे और आप देख सकते हो पूरी अच्छे से फूल के तैयार हो गई है। जितने भी आपके कढ़ाई में बैठते हो उसके हिसाब से आप इसमें पूरियाँ डाल सकते हो। मैंने और एक पूरी इसमें डाल दी है और पूरी अच्छे से फ्राई हो गई है, तो मैं इसे अब निकाल दूंगी। पूरी को हम ज़्यादा ब्राउन होने तक नहीं फ्राई करेंगे। हल्का सा जब गोल्डन कलर इसके ऊपर आ जाता है तब हम पूरी को निकाल देंगे। एक से दो मिनट में ही पूरी अच्छे से फ्राई हो जाती है। पर ध्यान रखें कि आपको पूरी को हमेशा तेज़ आंच पे ही फ्राई करना होता है। सेम तरीके से हम मसाला पूरी को भी फ्राई कर देंगे। वैसे ये पूरी फूलने में कभी-कभी दिक्कत आ सकती है क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में सूजी और मसाले मिलाए होते हैं। एक दो बार पलट पलट के हमें पूरी को फ्राई कर देना है और दोनों तरफ से हमें पूरी को अच्छे से फ्राई करना है। आप देख सकते हो पूरी अच्छे से फूल के तैयार हो गई है। हम इसे एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे, पर ध्यान रखें तेल को तेज़ आंच पे हमें गरम कर देना है। ये पूरी खाने में बहुत अच्छी लगती है। एक बार आप इस पूरी को ज़रूर ट्राई कीजिए। पूरी बनके तैयार हो गई है। अब हम इस पूरी को निकाल देंगे। वैसे जब आप ये पूरी खाओगे तो ये आपको बहुत पसंद आने वाली है। अब तेज़ गरम तेल में ही हम ये पात्रा डाल देंगे और हम इसे तुरंत ही हिला देंगे क्योंकि पात्रा जल भी सकता है। अब हम गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे और उसे एक से दो मिनट के लिए फ्राई करेंगे। आप देख सकते हो अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर इसके ऊपर आ गया है। अब हमने पात्रा निकाल दिया है।
गणपति बाप्पा के महाप्रसाद के लिए नैवेद्य की थाली बनके तैयार हो गई है। चलिए अब प्लेटिंग कर देते हैं। सबसे पहले ये मूंगफली वाले चौली की सब्जी, फिर हम रख देंगे मेथी की सब्जी, साथ में ही हम रख देंगे तिल वाले आलू बैंगन की सब्जी, और हमने बनाई है बेसन वाली भिंडी की सब्जी, और हमने बनाई है मटकी की सब्जी। इसे महाराष्ट्र में मटकीचा रस्सा भी कहा जाता है। साथ में हमने प्लेन राइस भी बना दिया है, इसे भी हम प्लेट में रख देंगे। और साथ में ही हमने मसाला राइस भी बनाया है। इसे महाराष्ट्र में मसाला भात के नाम से जाना जाता है। अक्सर शादियों में ये बहुत फेमस है। ये पूरी थाली हमने बिना प्याज और लहसुन के बनाई है। महाराष्ट्र स्पेशल हमने अड़ूची वड़ी बनाई है, इसे पात्रा भी कहा जाता है। चलिए अब थोड़ा सा हम सैलेड रख देंगे, जो भी आपको पसंद हो। साथ में ये मस्त फूली फूली पूरियाँ रख देंगे और हम साथ में मसाला पूरी भी रख देते हैं। मीठे में हमने सेवई की खीर बनाई है, इसे हमने थोड़े से ड्राई फ्रूट से सजा दिया है। साथ में ही हम थोड़े से पापड़ भी रख देंगे। कोकोनट और मिल्क पाउडर से बने हुए वाइट मोदक रख देते हैं। साथ में हम फ्राइड मोदक रख देंगे और गुलकंद मोदक भी रख देंगे। एक बार इसे ट्राई करना तो ज़रूर बनता है। साथ में हम एक गिलास पानी का भी रख देंगे और हम इसके ऊपर तुलसी का पत्ता रख देंगे। गणपति बाप्पा के लिए महाप्रसाद की थाली बनके तैयार है। इसे हमने बिना प्याज और लहसुन के बनाया है। ये नैवेद्यम थाली आप गणपति बाप्पा को ज़रूर चढ़ाइए। गणपति बाप्पा के लिए इसका भोग लगाइए या फिर जो भी रेसिपीज़ आपको पसंद आई हो इसे आप घर पे ज़रूर ट्राई करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें और शेयर करना ना भूलें।